हेलो बच्चों, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Dolly Verma. जैसा कि आप जानते हैं, यह है Hindi Naveen Pallav revision work two. इससे पहले वीडियो में हमने Revision Work में हमने मात्राओं को रिवाइज किया था और इस रिवीजन शीट में भी हम मात्राओं वाले क्वेश्चंस और भी दूसरे तरह के क्वेश्चंस हैं, हम उन सबको डिस्कस करेंगे। प्रश्न वन, बिना मात्रा वाले चार शब्द लिखिए। बच्चों, यहाँ पर आपको बिना मात्रा वाले चार शब्द लिखने हैं। वो चार शब्द कोई से भी हो सकते हैं, चाहे दो अक्षर के हों, तीन अक्षर के हों, चार अक्षर के हों, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न दिया गया है कि बिना मात्रा वाले चार शब्द लिखिए। आंसर में लिखा हुआ है डर, गगन, अदरक, नगर। यहाँ बिना मात्रा वाले चार शब्द लिखने हैं। इसके बाद प्रश्न दो है, र जोड़कर शब्द लिखिए। क प्लस र। क में बच्चों जब हम र जोड़ेंगे तो क्या शब्द बनेगा? कर। घ प्लस र, घर। च प्लस र, चर। म प्लस र, मर। तो यहाँ पर जो हमें अक्षर दिए गए हैं उसमें हमें र जोड़कर शब्द लिखने हैं। कर, घर, चर, मर। सभी बच्चे अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में ये प्रश्न उत्तर लिखेंगे। इसके बाद है बच्चों प्रश्न तीन, आ की मात्रा के चार शब्द लिखिए। अभी हमने प्रश्न वन में बिना मात्रा वाले शब्द लिखे थे और अब इस प्रश्न में आ की मात्रा के चार शब्द लिखने हैं। वो कोई से भी शब्द आप लिख सकते हैं। चाचा, कान, गाजर, गमला। यहाँ पर चार शब्द लिखे हुए हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार और भी शब्द लिख सकते हैं। कोई से भी शब्द लिख सकते हैं बच्चों, आप दो अक्षर वाले, तीन अक्षर वाले, चार अक्षर वाले, लेकिन उसमें आ की मात्रा का प्रयोग होना जरूरी है। अब इसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रों को देखकर शब्द लिखिए। इस तरह का क्वेश्चन हमने Revision Work 1 में भी दिया था। तो बच्चों यहाँ पर दूसरे चित्र दिए गए हैं। पहला है गाजर। गाजर तो सभी बच्चों को बहुत पसंद आती है, है ना? गाजर, तो हमें हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? ग, ग पर आ की मात्रा गा, जर, गाजर। इसके बाद है बच्चों ताला। त, त पर आ की मात्रा ता, ल, ल पर आ की मात्रा ला, ताला। गाजर, ताला।
इसके बाद नेक्स्ट है दीपक। द द पर बड़ी की मात्रा, दीपक दीपक। इसके बाद नेक्स्ट है बच्चों अनार। अ, ना, र, न न पर आ की मात्रा ना, र, अनार। तो सभी बच्चों को अनार भी बहुत पसंद आता है। इसके बाद है बच्चों नेक्स्ट है कमल। क, म, ल, कमल। यह कमल का फूल है। इसके बाद है नल। न, ल, नल। आप सभी बच्चे ये सारे चित्र बनाकर उसके सामने ये शब्द लिखेंगे। चित्र बच्चों आपसे जैसे भी बने आप बना लीजिएगा और उसके सामने आपको चित्र के अनुसार शब्द लिखने हैं। इसके बाद है बच्चों नेक्स्ट चित्र है दिन। देखिए यहाँ पे सूरज निकल रहा है और दिन की शुरुआत हो रही है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? दिन। द द पर छोटी की मात्रा दी, न, दिन। और उसके बाद है जीभ। जीभ बड़ी की मात्रा। मैंने आपको पहले भी कहा है ना, छोटी की और मात्रा में और बड़ी की मात्रा में हम कैसे डिफरेंस देखते हैं। जीभ, ज ज पर बड़ी की मात्रा जी, भ, जीभ। बच्चों अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी ई की मात्रा के चार शब्द लिखिए। इससे पहले हमने बिना मात्रा वाले शब्द लिखे हैं, आ की मात्रा के चार शब्द लिखे हैं और अब है छोटी ई की मात्रा के चार शब्द। यहाँ पर लिखे हुए हैं दिन, किला, सिर, परिवार। बच्चों यहाँ पर मैं फिर से यही कहूँगी, आप इच्छा अनुसार और भी शब्द लिख सकते हैं, लेकिन उन शब्दों में छोटी ई की मात्रा का प्रयोग होना जरूरी है। इसके बाद है बच्चों बड़ी ई की मात्रा के चार शब्द लिखिए। यहाँ पर लिखे हुए हैं चील, तीर, दीपक, हीरा। दीपक द द पर बड़ी ई की मात्रा दीपक, दीपक, हीरा, ह ह पर बड़ी ई की मात्रा ही, रा, हीरा। आप सभी बच्चों को आज का होमवर्क क्या करना है? Complete this work in Hindi Pallav copy. बच्चों आपको ये काम जो अभी हमने डिस्कस किया है Revision Work, ये आप सभी को अपनी हिंदी पल्लव की कॉपी में करना है। और सभी बच्चे बहुत सुंदर राइटिंग में अपना काम करेंगे।